आपके पास एंपाव की तरफ से उसका एंसी किंग लेकर एंपाव X3 तो चलिए आज की इस वीडियो में इसकी जल्दी से एंबॉक्सिंग करते हैं और फिर इसका क्विक रिव्यू भी आपके सामने पेश कर गएगे तो बॉक्स में सबसे पहले आपको आपकी बुकलेट देखने के लिए मिल जाती है जिसमें पेपर वर्क होने वाला है डेफिनिटली विहा ऐसा ही है आपको एंपाव की तरफ से ये मेंबर्शिप कार्ड देखने के लिए मिलता है यहां पर क्विक ऑपरेशन गाइड भी मौ मिल सलके और आपको लास्ट बॉक्स में एक छोटा बॉक्स देखने के लिए मिल जाता है जिसमें डेफिनिटली आपकी है इमेल होगी यह आपको एक तर डाईप सी चार्जकरेशन केलिए मिल जाती है यहां पर और कुछ एक्स्ट्रा जो है वो सिलिकॉन एर टिप्स भी देखने के लिए मिल जाते है एक बैकेट में और एक बैकेट में जो है वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट लिखा हुआ है अलब यहां पे आपको एक्स्ट्रा सॉफ्ट सिलिकॉन एर टिप्स भी देखने के लिए मिल जाते ह तो चलिए अब जो है वो को एक रिव्यू पर जम करते हैं तो चलिए बाद शुरू करते हैं डिजाइन और वेल्ट कॉलिटी से तो यहां पर एंपाउ के इन एंसी किंग को कौन नहीं जानता है यहां पे आपको फुल एंड डॉंग टिल डिजाइन में आपके एरबट्स देखने के लिए मिल जाते हैं सामने की तरफ आप एंपाउ की ब्रेंडिंग देख सकते हैं उपर और नीचे की तरफ जो है वो आप अपने माइक्रोफोन देख स किया जाए यह प्रिवेंट करता है एक्सिदेंटल टेचस से भी और आपका जो टच कंट्रोल का एक्स्पिरियंस है वो भी पहुत जादा इन्हेंस करता है यहां पे आप इसके डिजाइन को देख सकते हैं यह फुल इन एर लॉंग टिल डिजाइन में आते हैं सॉफ्ट सि का अंदर से हैं वो कि ज्यादा प्रीमियम लोग प्रोवायड करता है और यह किसी भी जगह से से इह दक्रिक्री डेक्वीर्श करते हैं ». जो के ठोड़ी बहुत जो ही इन्हेंस कर देता है और आपको आपको आपो अची दिशन के लिए मिल जाती है lived on a पीछे की दरफ चार्जिंग केस के USB Type-C की पोर्ट देखने के लिए मिल जाती है इसके चार्जिंग के लिए और यहां पर पूरा चार्जिंग केस जो है वो क्लीन और ग्लॉसी लुक में आता है तो चलिए अब इसके फीचर के उपर बात करते हैं तो यहां पर आपको Bluetooth 5.0 का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है और बारहाल इसकी connectivity जो है वो भादी ज़्यादा अच्छी है और यहां पर अगर आप राइट एरबट को जैसे ही charging केस से बाहर निकलते है यह आपकी device से connect हो जाते है फीचर में आगे बढ़ते है तो यहां पर आपको IPX7 waterproofing भी देख देखने के लिए मिलता है तो अब बात करते है इसके सबसे ज्यादा highlighting और सबसे ज्यादा mean फीचर के ऊपर यहां पर आपको industry leading active noise cancellation technology देखने के लिए मिल जाती है और साथी साथ आपको चार microphone भी देखने के लिए मिलते है जो कि आपको noise cancellation में help करते है और साथी साथ आपको ब करते है तो इस price tag में ये बड़े-बड़े flagships को भी बीट करता है active noise cancellation technology में जैसे के एपल के airpots pro samsung birds live और सब को यह जो है वो बीट करके इस price tag में जो है वो stand out करता है तो यहां में बैतरीन active noise cancellation technology आपको देखने के लिए मिलेगी और 4 microphones की वज़ा से आपको बैतरीन call quality भी कर देते हैं यहांबे आपको 10 mm का जो है वो driver unit देखने के लिए मिल जाता है जो कि आपको good clear और loud sound provide करता है विद पंची बेस यहांबे आपको जो है वो sound quality में भी कोई भी शिकायत नहीं आने वाली तो चलिए अब बात करते हैं इसके charging और battery backup के बारे में तो यहांबे आपक की quick charging देखने के लिए मिल जाती है वापको इससे two hours तक का charging time provide करना पड़ता है और two hours के बाद यहांबे आपको seven hours तक का continuous play time provide कर देता है और 27 hours तक का आपको charging case के साथ play time provide कर देता है और अगर यहांप active noise cancellation on भी है फिर भी आपको जो है वो अब to 25 hours तक का continuous play time देखने के लिए म मिल रही है और साथी साथ battery battery backup भी देखने के लिए मिल रहा है तो चलिए बात करते हैं अब इसके जबर्दस से touch controls के बारे में तो यहांपे आप single tap पे right वाले से volume को आप कर सकते हैं और single tap left वाले से volume को down कर सकते हैं और इसी के साथ calls वगरा को भी attend कर सकते हैं यहांपे double tap hold करेगे right वाले से तो आप जो है वो अपने ANC icon कर सकते हैं और उसे के साथ जो है वो आप ANC को off भी कर सकते हैं जब आपने इसे पहने होगे तो आपको alert देखने के लिए मिल जाएगी अगर आप left वाले को press करके hold करेगे तो यहांपे आप अपने voice assistant को call कर पाएगे यहांप आप अगर triple tap करेगे तो आप जो है वो अपने playlist में आप जो है वो move forward कर सकते हैं राइट वाले से और आप जो है वो left वाले में triple tap करते हैं तो आप जो है वो backward आ सकते हैं अपने playlist पे और यहांपे में एक बात add करना चाहूँगा कि MPOW X3 उन earbuds में से हैं जिनके touch controls जो है वो भी नहीं होते हैं और साथी साथ यह एक अलग से space दिया हुआ है आपके fingertips controls को enhance करने का तो बहुत ज़्यादा बैतरीन आपको controls देखने के लिए मिलते हैं So these are the best TWS air birds with active noise cancellation और अगर आप Apple airports खडीदने जा रहे थे तो आप definitely अपना plan रॉब कर दीजेए क्योंकि यह जो है वो best Apple airports के alternative है इस price tag में और इसके जैसे quality आपको कहीं नहीं देखने के लिए मिलेगी जो के आप W.PK से आसानी के साथ पाकिस्तान में all over buy कर सकते हैं तो इंतदार किस बात का है नीचे description में लिए गए लिंक्स है अभी इससे order करें